Hello guys, welcome back to my channel. आज मैं शिमला मिर्च और आलू की सब्ज़ी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो बहुत ही टेस्टी और हेल्दी होता है। इसके लिए मैंने यहाँ पर चार शिमला मिर्च ले लिया है और इसे पहले से अच्छे से धो कर लिया है। अब इसका हम डंठल निकाल लेंगे और उसके बाद इसे इक्वल इक्वल साइज़ में इसे कट कर लेंगे। एक ही साइज़ में कट करने से देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। इस प्रकार मैं एक शिमला मिर्च थोड़ा सा बड़ा साइज़ का था तो इसे मैं आठ टुकड़े में कट की हूँ और तीन शिमला मिर्च थोड़ा सा साइज़ में छोटा है तो इसे मैं छः भाग में इसे कट कर लूँगी। इस प्रकार मैं सारे शिमला मिर्च को कट कर ली हूँ और इसमें जो बीज है बड़ा बड़ा सा इसे हम अलग कर लेंगे। इसे एक बड़ा बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। उसके बाद मैं यहाँ पर एक मीडियम साइज़ का आलू ली हूँ। इसे भी मैं बहुत ही अच्छे से धो ली हूँ। धोकर इसे जिस प्रकार हम शिमला मिर्च को कट किए हैं, उसी साइज़ में भी इसे कट करेंगे। ऐसे में क्या होता है कि पकने में एक जैसे टाइम लगता है और एक बराबर से पक जाता है। तो मैं यहाँ पर आलू को भी उसी साइज़ में ही कट करूँगी। यहाँ पर मैं आलू का छिलका नहीं निकाली हूँ, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अगर आपके आलू में मिट्टी विट्टी ज़्यादा है तो आप छिलका भी इसका निकाल सकते हैं। अब इसे भी इस एक बर्तन में हम निकाल लेंगे। अब यहाँ पर हम इसे बहुत ही अच्छे से रगड़ कर एक बार धो लेंगे। इससे आलू में जो स्टार्च होता है वो बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। उसके बाद मैं यहाँ पर तीन हरी मिर्च ली हूँ और इसे बहुत ही अच्छे से धोकर इसका डंठल निकाल लेंगे और इसे मैं दो ही भाग में कट की हूँ। आप चाहे तो यहाँ पर लाल मिर्च भी ले सकते हैं। अब यहाँ पर मैं तीन मीडियम साइज़ का टमाटर ली हूँ। इसे भी बहुत ही अच्छे से धोकर इसे सिर्फ मैं चार भाग में कट करूँगी। जिस प्रकार हम आलू और शिमला मिर्च को कट किए हैं, उसी आकार में हम टमाटर को भी कट करेंगे। अब यहाँ पर मैं थोड़े से धनिया पत्ती ली हूँ, हरा धनिया पत्ती, और इसे बारीक चॉप कर लूँगी। इस प्रकार हमारा शिमला मिर्च, आलू, टमाटर इक्वल इक्वल साइज़ में कट हो गया है। अब यहाँ पर मैं कढ़ाई गर्म कर लूँगी। जैसे ही कढ़ाई गर्म हो जाएगा तो मैं इसमें ढाई छोटा चम्मच तेल ऐड करूँगी। शिमला मिर्च की सब्ज़ी में बहुत ज़्यादा तेल नहीं लगता। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा तो मैं इसमें राई ऐड कर दूँगी। राई बहुत ही अच्छे से चटक जाएगा तो हम इसमें हरी मिर्च ऐड कर देंगे। आप चाहे तो यहीं पर कटे हुए प्याज भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे सिंपल तरीके से बना रही हूँ जो बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। अब हम यहाँ पर शिमला मिर्च और आलू को एक साथ डाल देंगे और इसे एक मिनट के लिए ढक देंगे। उसके बाद इसे अच्छे से चला लेंगे। इसे लो टू मीडियम फ्लेम में बहुत ही अच्छे से फ्राई करना है। इसे ढक ढक कर हम इसे पकाएंगे तो इसे बहुत ही जल्दी पक जाता है, टाइम बहुत कम लगता है।
यहाँ पर गैस का फ्लेम का विशेष ध्यान रखना है, लो टू मीडियम फ्लेम में ही अंत तक इसे पकाना है। अगर हम हाई फ्लेम कर देंगे तो शिमला मिर्च बहुत ही जल्दी चिपक जाता है कढ़ाई में और ये जल जाएगा, इसका टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा। यहाँ पर शिमला मिर्च और आलू बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गया है तो यहीं पर मैं कटे हुए टमाटर ऐड की हूँ। उसके बाद इसमें मैं स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लूँगी और इसे लगभग दो मिनट के लिए ढक देंगे ताकि टमाटर बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। यहाँ पर दो मिनट हो गया है, अब इसे हम एक बार अच्छे से चला लेंगे और यहाँ पर गैस का फ्लेम मीडियम ही रखना है। इसे मीडियम टू लो फ्लेम में आखिरी तक इसे पकाना है। यहाँ पर हम टमाटर को भी ढक ढक कर अच्छे से पका लेंगे। जब टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा तब हम इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं टमाटर बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तब यहाँ पर मैं एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और यहीं पर आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर ऐड करूँगी। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें आधा छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर ऐड करूँगी। आप चाहे तो यहीं पर सब्जी मसाला, गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें मैं बहुत ही थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी ताकि मसाला जल ना जाए। अब इसे लगभग दो मिनट के लिए लो फ्लेम में मसाले को बहुत ही अच्छे से भूनेंगे। अगर आप सूखी सब्जी बनाना चाहते हैं तो यहीं पर धनिया की पत्ती ऐड करके इसे इंजॉय कीजिए। आप इसे रोटी पराठे के साथ खा सकते हैं। मैं इसे रसे वाली सब्जी बना रही हूँ तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा ही पानी ऐड करूँगी और इसे बहुत ही अच्छे से पका लूँगी। यहाँ पर शिमला मिर्च और आलू की सब्जी टेस्टी टेस्टी बनकर तैयार है। यहीं पर मैं गैस ऑफ कर लूँगी और कटे हुए धनिया की पत्ती ऐड कर दूँगी और इसे मैं सर्विंग बाउल में सर्व कर लूँगी। आज की रेसिपी कैसे लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और आप भी एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिए। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी होता है और आप इसे रोटी पराठे के साथ खा सकते हैं, दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं। इसे बच्चे भी चट कर जाएँगे, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होता है। I hope आज की रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, राधे राधे, अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए। Thanks for watching.